हलो फ्रेंड्स आपका बहुत-बहुत स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल साहोस अप सलूसन्स पर दोस्तों जैसा कि इस स्रीज के पिछले वीडियो में हम नहीं देखा कि एंगुलर का सिलाई का क्या रूल है क्यों इस्ट्रोल करते हैं इन सारे पर हमने डीटेल् पर देखते हैं और प्रजेट के अंदर कुछ चेंज करते हैं तो क्या एक पड़ता है इस सारे चीज़ों पर हम बिल्कुल ही अच्छे तरीके से डीप्ली प्रैक्टिकल करके हम देखेंगे क्योंकि हमने और इंस्टॉलेशन सीख रखा है ठीक है मतलब कि हम यह देखने व मतलब कि फर्ष्ट अप्लीकेशन इंगलर 14 हेलो वर्ल्ड आप हम क्रेट करने जा रहे हैं ठीक है तो इसको क्रेट करने के लिए आप क्या करना होगा कहां पर जाना होगा सबसे पहले ता आपको जाना होगा गो टू और नोड जिस कमांड प्रॉंक्ट उसके बाद आपको अगर फोल्डर बना लिडिए अपने अप्लीकेशन क्रेट करने के लिए अपने लौकल ड्राइब में ऊसी में में इधं करेवाएं हम् पहले करें को कि आपको दिखाते हैं सबसे पहले क्या करना होगा पको यहां पर सर्च करना होगा node.js command prompt देखिए node.js command prompt आ गया यहां से इस पर click करिएगा ठीक है click करने के बाद अगर पहले से अगर आपके पास node.js command prompt उपन हुआ है तो उसको बंद कर दीजेगा उसके बाद यहां से search करिएगा ठीक है node.js command prompt ठीक है उसके बाद इस पर click करने के बाद आपको क्या करना है कि जाना है अगर आपने किसी ड्राइब के अंदर कोई folder create कर रखा है जहां पर आपको project create करना है तो आप जाएगा लिखिएगा cd या फिर माने को directly किसी ड्राइब में जाना है तो आप यहां से अब चले जाएए उसके बाद किसी folder में जाना है तो आप यहां पर cd और यहां पर जो चिस नेम से आपने folder create कर रखा है उसमें जाएगा cd एंगलर प्रोजेक्ट इस folder के अंदर आप आप आगए यहां आप लिखिएगे ng new और project का नेम दीजेगा जिस नेम से आपने project create करना आपको लिखिएगा माई या फिर आप माल यह कि माई first app या किसी नेंसे करेजएगा या फिर माई एंगलर राउटिंग बोल रहा है कि क्या आपने इस प्रोजेक्ट में आप एंगलर का routing module add करना चाहते हैं क्या यह question आप याद रखिएगा यह question इंगलर 7 से पहले नहीं पूछा जाता था यहाँ पर इंगलर 7 में इस question को add कर दिया गया था command prompt में ठीक है यह पूछा जाने लगा इंगलर 7 से क्यों क्योंकि इंगलर केटिम में देखा है कि routing routing module लोग manual create करते हैं तो क्यों ना हम पूछ कर रहीं और डाइटली क्रेट करके देदें अब routing है क्या routing क्यों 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 क्रेट करते हैं जब मैं आपको routing के चेप्टर में हम routing क्यों करते हैं इसका भी हम आंसर देखेंगे राउटिंग की चेप्टर में राउटिंग के वीडियो में बहुत ही डिटेल्स में ठीक है तो आप यहां पर वाई प्रेस करिएगा उसके बाद इंटरिट करिएगा बोलना है कौन सा CSS आपको बाइड डिफॉल्ट सेलेक्ट करना बाइड डिफॉल्ट आपको क्रेट करना अपने इस प्रेट के अंदर तो आपको कोई भी स्रेट कर सकते हैं हलाकि आपको नॉर्मल CSS करना है उसके बाद आप इंटरिट करेंगे तो यहां से प्रेट क्रेट होना स्टार्ट हो जाएगा यह थोड़ा सा टाइ के टाई में बहुत सरे पैकेजे इस तो होते हैं आपके इस प्रेक्ट में प्रिवल पर नकिया आपके लेवल तोपर क्यूंकि जितने बार आप project create करेंगे हर बार आपके उस project में तने सारे package install होंगे ठीक है देखिए लिखा हुआ या कि रहा है installing packages और bracket का अंदर NPM मतलब NPM कुछ packages install कर रहा है यही जुरत है यह मैंने वीडियो में बता रखा है कि Node.js क्या जो देखिए यह NPM यह सब कर रहा है मैं आपको दिखाऊंगा पूर्डेट के अंदर जाकर कि NPM ने Node.js का फोल्डर क्रेट कर रखा है उसके अंदर बहुत सरे पैकेज जो इंस्टॉल हुए है वो सरे पैकेज के फोल्डर को क्रेट कर रखा है पैकेज दिखाऊंगा वहां पर इन सरे पैकेज का रेफरेंश डाल दिया यह सब NPM कर रहा है और NPM तभी कर पा रहा है जब आपके लापटॉप में Node.js इंस्टॉल है यह थोड़ा सा टाइम लेका थोड़ा सा वीट करेंगे देखिए यहां पर क्या होगा पैकेज इनस्टॉल सक्सेसफुली मतलब आपके लापटॉप में Angular पूर्जेक फूल्डर के अंदर एक पूर्जेक केरेट हो गया उसकी अंदर बहुत सब्सक्राइब पैकेज इनस्टॉल हो गया और इसमें जाएंगे तो my एंगिलर एप नों से फैल्डर बन गया है जिस नेम से अपने project र begrat किया था इस पर Double क्लिक करिएगा तीने सारे फायल और folder करेंस रख हो गया है और इसके नदर द्धेयर बिबूड करकेंब करकें ठीक है further अब बना दिया है और इसके अध़ जाएंगे तो बहुत सरा फॉल्डर दिखिए उसारे बहुत सरा पैकेज आप दिखते रह जाएंगे दिखी इतना सरा पैकेज अपने आप इंस्टॉल हो गया है आपके से पॉर्जेट के अंदर जो आपको इस पॉर्जेट को हिल्प करने में और भी अच्छे तरीके से मैं समझाऊंगा ठीक है तो यह पोर्जेट आपका क्रेट हो चुका है इस पोर्जेट को हम क्या करते हैं कि विजुल शुडियो कोड के अंदर ओपन करते हैं चलते हैं विजुल Study Code में जो हमने Install करना सिखाया था कि Video Study Code कैसे Install करते हैं यह Willcome Page है और यहां से हम क्या करेंगे कि Open करेंगी अपर्जेक्ट को ठीक है अपको जाना है फाइल में Open Folder ठीक है open folder में आने के बाद आपको क्या करना है कि D Drive में जाना है दी Drive में जाना है उसके बाद Angular प्रोजेक्ट के अंदर और यह आपका फोल्ड बना हुआ है आपका क्या माई एंगलर एप इसको उपन करिएगा है यह पूर्जेक्ट आपके विजिए जो पोड में उपन हो जाएगा आपको यहां अथर्स कर देना है ठीक है अब यहां पर पूरा का पूरा कोड जो है आप करेंगे के सार्सी के अंदर इससां अंदर सोगनर बोलते है उसके बाद आपके अंदर आपने जो अल्रेडि बता रहा है कि अपने आप एक मोडूल का फाइल होना चाहिए फोल्ड देखे फाइल क्रेट होके आ गया मैंने आप लोको जो दिखाया था वीडियों में कि बेस में और भी हम अच्छे तरीके से आगे देखेंगे ति मोडल का फाइल करेट होका आया है और एक Component का फाइल अपने आप करेट होका आया है वाइडिफोल्ट क्योंकि हर project में एटलिस्ट एक Component का फाइल होना जुरूरी होता है तब ही हम किसी अंगलर का प्लिकेशन को डेवलब कर सकते हैं, इस component का ts file है, और इस component का अपने html file है, यही html का file आपके browser पर जाकर load होगा, ठीक है, इस component का css का file है, जहांपर कोई css लिखेंगे, इस component के local css, ठीक है, और जो हमने yes click किया था, routing module के लिए routing module के ठीक हो गया है, अगर आप no click कर दिये होते, no press कर दिये होते, in जिसे मोलते हैं, तो यह file create नहीं होता, ठीक है, तो अब इस project को अगर आपको run कराना है, तो क्या करेंगे, terminal जाएंगे, new terminal करेंगे, ठीक है, और यहां प्लिखेगा, ng serve, इंटर हीट करेंगे, ठीक है, ng serve, इंटर हीट करने के बाद, यह project run होगा, ठीक है, run होने के बाद आपको बता देगा, कि local house putty 200 पर इस project को जाकर open करिए, ठीक है, एक बार देखिए, run होने देजिए, run मतलब इस serve हो रहा है, build कर रहा है इस application को, ठीक है, ज्यादा time में लगता है, depend करता है, कि आपका laptop का रहा में वगरा कितना है, ठीक है, ठीक है, देखिए, run हो गया, इसको बता रहा है, कि HTTP local house putty 200 पर जाकर इस project को देख रहीजिए, इसको कौन activate किया, node.js, ठीक है, अब चलते हैं, ब्राउजर पर, यहाँ पर हम क्या करते हैं, कि लिखते हैं local house putty 200, ठीक है, यह सब मैंने आप लोग को बता रहा था, CLI के बारे में कहां से download करना है, node.js का download करना है, वह ही, ब्राउजर में open है, अभी तक, ठीक है, तो देखिए, आपका यह जो, first open हुआ, आपका, ph, जिसे hello बोलते हैं, मतलब, default पे, यह आपका open होता है, angular का application, जब run कराते हैं, तो देखिए, आपका, my angular app is running, जो आपने project क्या था, run कर रहा है, और यह कहां से आ रहा है, देखिए, यह आ रहाए, यहां से, आपका, जो by default component create होता है, उसी case-tune, पर सब कुछ लिखा हुआ है, यह सब दिख रहा है, यह कहां पर याक दिख रहा है, उस सेलेक्टर के जहां पर आप रखते हैं वहीं पर आपका कंपोनेंट लोड होता है इस कंपोनेंट का सेलेक्टर कहा रखा हुआ है इंडेक्स.html लोड होता है और वहां पर जाकर यह कंपोनेंट लोड हो जाएगा यह कंपोनेंट लोड हो रहा है यह कंपोनेंट लोड हो तो यह template के बारे दिया हुआ है इस ही HTML आपके browser में जाके दिख रहा है कौन सा फाइल है यहाँ पर जो भी चीज लिखा हुआ ही दिख रहा है अगर मैं इसको हटा दूँ यहाँ पर सबको हटा दूँ इस HTML पर जाकर देखेगा browser में कि अब वहाँ पर blank दिख रहा है ठीक है अ ठीक है इसके बाद यहाँ आप तब h1 करता हूं और welcome to शाहो शॉप्ट solutions करता हूं ठीक है अब देखिएगा आपके browser में यह लिखावाएगा ना क्यों default page पर जो था अब ब्राउजर में चलिए देखिए विलकम टो साहो शॉलूशन है मतलब यह है कि आप यहाँ पर जो ल component है यही डारेक्टली आपके browser पर जाका दिखता है तो बाकि सारे component जो create करते हैं वो कहां दिखता है कैसे दिखता है वो सब कुछ आगे आने वाले वीडियो में देखेंगे तो इसका लिंक कहां पर है देखिए यह component का सेलेक्टर कहां पर आखा हो index.html पर और इस component का और इ हम क्या करना है कि यही पर html inline html लिखना आते हैं पर आप inline html लिख सकते हैं ठीक आपको यहीं से लिख दीजिए h1 hello world ठीक है और h1 को बंद करिए तो देखिए यहीं सब इस फाइल का link हट गया अब इस पर जो लिखा हुआ तो हट जाएगा अब यह नहीं देखेगा अब यहीं पर जो हमने लिखती है hello world अब यह दिख रहा होगा चले ब्रावजर पर देखें hello world दिख रहा है ठीक है इस style लिवार लिखा है CSS को change करने के लिए ठीक है तो देखिए एक चीज़ और समझेए कि एंगुलर इस चीज़ को recommend नहीं करता कि आप यहीं पर लिखिए HTML भी इंगलर बोलता है कि आप अलग से फाइल बनाई है वहाँ पर लिखिए यह सब कुछ भी और भी हम डिटर्स में आ फाइल भी होता है वहाँ पर local CSS लिखते है एक global CSS होता है देखिए style.css फाइल यहाँ पर कुछ लिखेंगे तो क्या होगा कि globally जितने भी इस पूर रेट का अंदर component रेट कर दिया ठीक है लेकिन इस component का अपना local CSS भी है उस CSS का नाम है app.component.css फाइल देखिए यहाँ पर अ CSS हो जाएगा और यह का करेगा global CSS को override कर देगा मैं blue लिख दूँगा blue दिखने लएगा दिखे blue दिखने लगा ठीक है इसको भी आप inline लिख सकते हैं ठीक है आप inline लिख सकते हैं हाँ पर आप चारते हैं जो कि already मैं आपको दिखा भी रखा हूं एक वीडियो में यहाँ प style URL लिखेंगे तो इन लाइन लिखना होगा अगर आप style URL करेंगे तो किसी फाइल का path देना होगा ठीक है यहाँ लिख सकते हैं एच्वन बैग्राउंड कलर ठीक है column और है पर मालिज हमने pink कर दिया पिंक इसको अंदर रखना होगा कट करके इसके अंदर यहाँ पर रखिए ठीक है और यहाँ पर curly bracket बंद करिए और शुरल करेंगे देखिए अब क्या होगा कि बैग्राउंड कलर पिंक हो गया होगा ठीक है तो यह सारे क्या है मेटा डेटा है ठीक है सब मेटा डेटा है अभी चीज़ और भी आप नोटिस करने वाला चीज़ है कि यहाँ पर इसमें भी सिंगल कोट से यहाँ पर square bracket को है इसका मतलब यह है कि यहाँ पर आप multiple CSS के फाइल का पात रख सकते हैं अगर आपके पास और भी कोई CSS का फाइल क इसको लिखेंगे वहाँ एक दू लाइन का CSS है तरज़र लिखेंगे कोई दिकत नहीं और बड़ा CSS देखना है तो यहाँ पर फाइल के अंदर लिखेंगे ठीक है तो इस तरीके से पहला application create करके हम run कराते हैं तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि first up कैसे create करते हैं कैसे run करके देखते हैं तो इसको अच्छे से practice करिएगा ताकि आपको आगे हम आने वाले वीडियो में practical करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा practical करते टाइम कोई भी दिकत आएगा तो आप हमें comment जरू करिएगा हम आपको solution provide करेंगे आप अच्छे से पढ़िए हम लोगों में share करें ताकि सबको देखने को मिले जिसे कि हमारा मनुबल और भी बढ़ता है और हम नए नए वीडियो लेकर आते हैं आपके लिए तो चली मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपी के साथ तब तक लिए thank you so much